आज मैं आपसे एक कॉंट्रोवर्शल और साथ ही साथ एक इंपॉर्टन टॉपिक पर बात करूंगा कि आप अपने माइंड को स्ट्रॉंग कैसे रखे यह वीडियो आज का जो वीडियो है काफियत तक मुझसे रिलेटेड है कि मैं अपने माइंड का एक्सरसाइज कैसे करता हूँ बहुत सारे लोग बहुत सारे मतलब 95% of the population भॉडी बिल्डर बॉडी बिल्डिंग श्विमिंग यह सब जुमबड आहां से सब बॉडी का एक्सरसाइज तो जानते हैं लेकिं माइंड का एक्सरसाइज नहीं जानते हैं तो आज मैं आपसे माइन्ड के एक्सेसाइज के बारे में बात करूंगा जो मैं फॉलू करता हूँ अभी बहुत सारे जो लोग मतलब अपनी इमोशन्स के इसमें गिर जाते हैं मतलब थौट्स और इमोशन्स में सिंक्रोनाजेशन नहीं बढ़ता हूँ तो माइन्ड का एक्सेसाइज कैसे करना चाहिए और जो मैं करता हूँ मैं अपसे फोड़ा वोग मैं शेयर करना चाहता हूँ अभी मैं कहूंगा मैंने अभी तक जितने भे वीडियो बनाये हैं उसमें से मैंने half turn sober रहे के बनाये हैं अभी आप ये जो मैंने भी कहा ये सोच के आप भोचक्का हो जाओगे तो अभी भी जो मैं कह रहा हूँ थोड़ा सा मैं ड्रंक हूँ लेकिन फिर भी मैं कहना चाहता हूँ कि नॉर्मल स्टेट में आपकी इमोशन्स और थौर्ट्स तो एक एक सिंक्रोनाइज स्टेट या फिर एक नॉर्मल वे में रहते हैं लेकिन जब आप ट्रिंक करते हो या ऐसा कुछ करते हो तो जो फौर्ट्स और जो इमोशनल जो स्टेट है वो अल्टर होटा उसापको बैलेंस करना है ये है मेरा वे एक्सराइस करने का मैंने कई सारे वीडियोज सोबर में बनाए है लेकिन कुछ कुछ बीपली स्पिरिच्वल या शंको से रिलेड़ जो वीडियोज है वो मैंने ड्रंक स्टेट में बनाए है जैसे कि मैंने महारास लीला हो गया या भी रिसेंटली जो डिप्रेशन के उपर जो मैंने वीडियो बनाया है टॉप सेवन शंक्स बजेट वाइस और ऐसे भी बहुत सारे वीडियोज सोबर और ड्रंक स्टेट दोनों में बनाया है तो कहने का तात्र यह है कि अगर मैं सोबर हूँ फिर भी मैं जो कह रहा हूँ या जो मेरे अंतरमन में है वही वो रिफ्लेक्ट हो रहा है मेरे बातों में और यदि मैं ड्रंक स्टेट में हूँ फिर भी जो मेरे थौटस है जो मेरे अंतर मन में है वही reflect हो so balance between sober and drunkness और यह कहने में मैं ज़रा भी शर्माउंगा नहीं की इस दोनों ability जो है sober state में बात करना और drunk state में बात करना यह मैंने खुद से डेवलप नहीं किया, यह विकॉज ओफ लॉड कृष्णास ग्रेस, आप में से किसी को मतलब बुरा लगेगा, लेकिन मैं प्राउडली बोलता हूँ, विकॉज ओफ लॉड कृष्णास ग्रेस अनली, यह दोनों स्टेट में मैं जो मेरे अंतरमन में है, मत इसलिए जो आप अपने अंतरमन में जो बात रखते हैं, वह यह आप पुलना चाहते हो, तो सुबर स्टेट और ट्रंक स्टेट में जो अभी मेरे अंतरमन जो रिफलेक्ट होता है, वह ही मैं कहता हूँ, दोनों स्टेट में मैं जो बात कहता हूँ, मतलब मन में सिफ मैं बोल्ड रहा हूँ, ड्रंक स्टेट में हुए, खुछ भी सोबर स्टेट में है, मतलब वह फ्लो होता है, मतलब एक काड़ अप इंटूशन जैसा, सामझ लेजिए जोगी मैं कहा रहा हूँ, वह इंटूशन जैसा फील होता है, बट वह नॉर्मल आप मतलब एक्सेस नहीं कर सकते हैं, जब तक इनका ग्रेस नहीं होगा, वह नहीं आएगा, ऐसा मेरा बिलीज है, मैं जब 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 से ट्राइ नहीं करता हूँ, एक्सेस करने का, लेकिन, कुछ तो है, वह सोबर और ट्रंक स्टेट में मुझे वह फील होता है, जब जब निकल आता है मेरे सबान से, जो अंतरमन में जो मेरे आ रहा है, और वह सबान से बे इची चब होगे निकल रहा है, ऐसा, तो इसा माइव एक्सरसाइजिग मा माइड, जितना आप बॉड़ी पर इध्यान देते हो ना कि बॉड़ी पर एक्सरसाइस करना चीए, ये बनाना चीए, ऐसा कर्ब्स करना चीए, वैसे माइड के अप कर्फ बनाओ, माइड के 6-pack-apps बनाओ, 8-pack-apps बनाओ, फिर देको क्या होता है, बॉड़ी तो धूली जाओगे, फिर तब समझ में आगे कि माइड कितना difficult होता है, और उसके समझ में बॉड़ी कितना चिलर, पचास पैसे का भाव भी निए उसके समझ लेकर, ऐसा बोलता है, बॉड़ी पर एक्सराइस करके देखो, तब समझ मेंगा कि डिप्रेशन जब क्यों होता है, क्यों फ्रस्ट्र पर एक्सराइस करो, एक्सराइस करने पर ही माइन कंट्रोल में आता है, ऐसे नहीं कंट्रोल में आता है, तो यहीं जस्ट मुझे लगा कि बोल्ड़ी आपसे शेयर करना चाहिए, और मुझे कोई शरम नहीं है, जो आज मैंने टॉपिक बात की, प्राउडली कहता हूँ, कि सोबर स्टेट और ट्रंग स्टेट में जो भी मैं बात कहता हूँ, और आज जो मैंने कहा, इट्स नॉट बिकोज अफ मी, इट्स आल बिकोज अफ लौर्ड कृशन स्क्रेस, मैं तो जस्ट एक मीडियम हो, वो एक्सेस कर रहा हूँ मैं, लेकिन वो जो इंट्यूशन जो आ रहा है, वो जो भी है, देखिए, अगर आप अपने आप पे घमन रखोगे, कि हाँ सब मैं ही कर रहा हूँ, तो इंट्यूशन ये सब फुल जाब, कभी नहीं आएगा, अग पे मतलब आप छोड़ दोगी कि हाँ, सब पुछ वही कर रहा है, किसी भी स्टेट में हो, कितना भी ड्रंक हो, कितना भी सोबर हो, सब आपको समझ में आएगा, जस्ट बीकॉज आफिस ग्रेस, यही आज का मुझे एक्षार करना था कि इंसेड अटेंशन डोडी एक्ससाईज की, रणिंग करना है, जॉगिंग करना है, करना है, सिक्स बैक ऐबस, फेंग आपन फेंग करना है, माइंड के कर्व्स बनाओ, 6-pack एप्स बनाओ, 8-pack एप्स बनाओ और फिर देखो अपके लाइफ में कितना ट्रमेंडस और ड्रास्टिक चेंज आता है आप खुछ स्थब रह जाओ को देखके कि इतना चेंज आ जाएगा कि आपने कभी इमेजिन भी नहीं किया होगा लाइफ में यही कुछ था मुझे बोलना था, जो मैंने फील किया मुझे लगा कि आप से शेयर करना चाहिए आप मैंसे कोई भी spiritual line में जो भी हो या spirituality whole heartedly follow करते हो मैं कता ही ही नहीं चाहूँगा कि आप मेरी advice follow करो लेकिन अगर आपको लगता है कि आपको spiritual line में spiritual treatment deeply जाना हो तो you can try this exercise बट मैं यह कभी नहीं कहूँगा कि mandatory है it's all up to your own choice आपको लगता है तो ही करो नहीं तो छोड़ दिजे आप अपने ways find out किजे मैं कभी नहीं कहता कि मेरा जो मैंने जो way describe किया है वह ही मेरा right way है कभी नहीं कहूँगा अब अपने way find out किजे mental access किसी भी तरह कीजे mentally strong रही है यह मैं कहना चाहता हूँ मुझे लगा कि मुझे share करना चाहिए आप में से कुछ लोगों को अगर खीक लगता हूँ you can follow और else you can follow other ways so मैं ऐसे spiritual topics के बात करते रहूँगा और शंकों से related भी topics cover करते रहूँगा so मिलते अगले वीडियो में एक ने topic के साथ thank you so much and जैश्यों कुश्रा